हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम class 11th chemistry के बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। इसमें मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, उनके आंसर और साथ ही में जो बड़े वाले क्वेश्चन है दो अंक, तीन अंक और पाँच अंक वाले क्वेश्चन, वो भी हम देखेंगे। इसके पहले हमने फिजिक्स के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे थे वो सभी आए हैं सभी सेटों में, ठीक है। तो यदि 11th chemistry के अभी सेट से पेपर आपको आएँगे तो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ सभी सेट में आपको देखने को मिलेंगे, इसलिए इस क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िए और इन क्वेश्चंस को अच्छे से नोट कीजिए। सभी सेटों में देखिएगा, इन्हीं में से क्वेश्चंस मिलेंगे। सेट में सभी में क्वेश्चन सेम आ रहे हैं, उतने ज्यादा डिफिकल्ट भी नहीं आ रहे, लेकिन हाँ मिक्स पूरे वही क्वेश्चन है, ज्यादा अलग अलग नहीं आएँगे आपको, क्वेश्चन लगभग सिमिलर ही आएँगे, ठीक है। तो यदि अच्छे से पढ़ना है तो इन क्वेश्चंस को तैयार करके रखिए, ये सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएँगे। और यदि आप इस पेपर की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले गूगल पर जाकर सर्च करना है W W dot A R F India dot com, ठीक है, जहां पर पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और यहाँ पर आपको A R F India 11th chemistry paper search कर सकते हो, तो उसमें आपको पीडीएफ आसानी से मिल जाएँगी, ठीक है। तो सबसे पहले सही विकल्प पे ध्यान दीजिएगा, सही विकल्प है इसमें सही विकल्प चुनिए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, एक मोलल विलयन वह है जिसमें एक मोल विलेय उपस्थित हो, तो कितने उपस्थित हो, 1000 ग्राम विलयन में, ठीक है। तो ये आ जाएगा। इसके बाद में जो थोड़ा सा मिसप्रिंट है पेपर में, तो यहाँ पर आपको जो पेपर है उसमें आया है आप समझ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है हुंड के नियम के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P X one, P Y Z one और पी जेड वन, ठीक है। तो एक्स वाई जेड तो ये अलग होते हैं उपअंतराल में, और ये किस तत्व का होगा आपको बताना है इलेक्ट्रॉन की संख्या के अनुसार, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है तो ये नाइट्रोजन यानी एन का, ठीक है, सात है, दो और दो चार पाँच छह सात, तो सात परमाणु क्रमांक किसका होता है, नाइट्रोजन का होता है, ठीक है। आप इजीली इसको आप चाहे तो और उसको डिटेलिंग में अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं यहाँ पर फटाफट से आपको सिर्फ आंसर बता रही हूँ, ठीक है। एन बराबर तीन के लिए एल का मान होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एल का मान आपको बताना है, जो होते हैं एम एन और यहाँ पर एल का मान, तो यहाँ पर एल का मान कितना हो जाएगा, जीरो वन और टू हो जाएगा, क्योंकि तीन है, ठीक है। तो ऐसे इसमें बंटवारा होगा एल उपकोष में। इसके बाद है संयोजकता, संयोजकता कोश को प्रभावित नहीं करने वाला कारक, तो संयोजकता कोश को प्रभावित नहीं करने वाला कारक है नाभिकीय द्रव्यमान, ठीक है। क्या है, नाभिकीय द्रव्यमान। समान परमाणु में सामान्यतः बंध बनता है, हम जल्दी जल्दी देखते हैं क्योंकि समय कम है हमारे पास में, बहुत सारे क्वेश्चन हमें प्रिपरेशन करने हैं। तो सहसंयोजक होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सहसंयोजक। ऑक्सीकारक पदार्थ इनमें से कौन सा है, तो इलेक्ट्रॉन ग्राही है। जो स्टूडेंट्स पहले से चैनल से जुड़े हुए, जिन्होंने 11th physics के सारे वीडियोस देखे हैं ना, उनका पेपर बहुत बढ़िया हंड्रेड परसेंट क्या होगा, तो ये क्वेश्चंस भी मैं आपको हंड्रेड परसेंट ही बताऊंगी, जिससे आपको पढ़ने में कोई दिक्कत भी नहीं होगी और आप इन क्वेश्चंस को पढ़ के जाओगे तो आपका बहुत फायदा ही फायदा होगा, ठीक है। सर्वाधिक क्रियाशील यौगिक है तो वो है सी टू और एच टू, ठीक है, C H double one C H जिसको हम कहेंगे, ठीक है, ये सी टू एच टू है, तो यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद में रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, फिर से सात अंक वाले क्वेश्चन है। समान ताप और दाब पर, ठीक है तो यहाँ पर हमारा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, समान ताप तथा दाब पर समस्त गैसों का समान आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है, इसे क्या कहते हैं? एवोगेड्रो ने पारित किया था, ठीक है तो एवोगेड्रो ने यहाँ पर पारित किया था, ये आपको याद होना चाहिए। इसके बाद यदि संपूर्ण चुंबकीय क्वांटम संख्या को एक साथ हो तो द्विगुणशी क्वांटम संख्या का मान कितना होगा? तीन। तो जो क्वेश्चन है वो आपको चैप्टर नंबर वन से आ रहे हैं। आ, नहीं चैप्टर नंबर आपके तो आपको चैप्टर वन से लेकर फोर तक के उसके बाद में चैप्टर नंबर एट और ट्वेल्व भी आ रहा है ठीक है? तो ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है ना ये चैप्टर नंबर फोर का है ठीक है? रासायनिक बंधों के निर्माण के साथ ऊर्जा में क्या होती है? कमी होती है। इसके बाद में क्या है? CO plus H two का मिश्रण क्या कहलाता है? तो वो जल गैस कहलाता है ठीक है? CO plus H two ये जल गैस होता है। इसके बाद है टेफ्लॉन कौन सा एक बहुलक है? तो टेफ्लॉन टेट्राफ्लोरोएथिलीन ठीक है? ये एक बहुलक है। इसके बाद में सही जोड़ी है क्योंकि आपको जो नेक्स्ट आपका चैप्टर है आगे आने वाले उन चैप्टर्स के भी क्वेश्चन आ रहे हैं तो वो चैप्टर्स के क्वेश्चन भी हम देख लेते हैं। तो इसमें यहाँ पर सही जोड़ी है उत्कृष्ट गैस का इसमें आपको मिलान करना है तो उत्कृष्ट गैस आर्गन होती है ठीक है? या चार संयोजकता वाला तत्व कौन सा होता है? ये होता है कार्बन जिसकी चार संयोजकता होती है ठीक है? इसके बाद में Na2CO3 का जलीय विलयन क्या कहलाता है? तो जो Na2CO3 का जलीय विलयन तो क्षारीय होता है ठीक है? क्योंकि ये सोडियम कार्बोनेट बनता है तो ये थोड़ा क्षारीय होगा। मिट्टी के तेल के भंजन से क्या बनती है? तो मिट्टी के तेल के भंजन से तेल गैस बनती है, ठीक है? मार्स गैस है तो मार्स गैस किसको एक कहा जाता है इसका? मीथेन को कहा जाता है, ठीक है? मीथेन का सी एच फोर संकेत होता है। सिरका, अगला क्वेश्चन है, सिरका का मिलान होगा C S three C double H acetic अम्ल, ठीक है? इसके बाद में इसका नाम होता है एसिटिक अम्ल का सीएनजी गैस है तो ये प्राकृतिक गैस है, संपीड़ित प्राकृतिक गैसेस का मिलान होगा। इसके बाद एक शब्द एक वाक्य में उत्तर दीजिए। ये सारे क्वेश्चन है, इसमें से आपको देखिए मिक्स क्वेश्चन है कार्बनिक रसायन वाले पार्ट से, जो आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्व है आई थिंक हाँ तो उसी से आपको क्वेश्चन आए हैं तो इसी ऐसी क्वेश्चन बनेंगे। अब एक शब्द एक वाक्य में उत्तर है। ऑक्सीजन की क्रमशः 16 और 32 ग्रास भार N2 के 28 ग्रास भार के अलग अलग संयोग कर दो ऑक्साइड दो ऑक्साइड बने, एक N2O बना है और एक N2O2 बना है, ठीक है अलग अलग ऑक्साइड्स बने हैं। इससे कौन सा नियम निकलता है? तो इससे गुणित अनुपात का नियम की उत्पत्ति होती है। एन प्लस वन नियम तो एन प्लस वन नियम क्या है? इसको दो लाइन में लिखना है, इसको समझाना ज़रूर, क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है? फिर हम एका सिलिकॉन का दूसरा नाम क्या है? तो जर्मेनियम है, ठीक है? ये अर्ध चालक में बनाने में काम आते हैं सिलिकॉन वगैरह। इसके बाद है C H three C H two C H C L C H three का रासायनिक नाम तो ये तो बहुत ईजी है। इसको आप जो है क्रम में भी जमा सकते हो, ठीक है? तो टू क्लोरोब्यूटेन इसका नाम हो जाएगा। इसके बाद है एथिल एल्कोहल का यूपीएससी नाम, ये भी बहुत इजी एथेनॉल, ठीक है? C two H five O H जिसको हम कहते हैं वही। दाब का ऐसा ही मात्रक बहुत इजी है भी पास्कल है। ऐसा इकाई में गैस स्थिरांक का मान तो ये आप मान एक बार मैच करिएगा 8.34 जूल केल्विन इनवर्स मोल, ठीक है? तो ये आप एक बार मैच करना है इसको। निम्नलिखित के पूर्व लग्न और अनुलग्न दोनों है इसमें वैसे।
पूर्व लगना है फ़िलहाल, और इनमें सार्थक अंकों को व्यवस्थित करना है तो ये सिमिलर क्वेश्चन भी आ सकते हैं, इसलिए आपको अच्छे से करना है। अब जो गारंटी क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ वो नीचे है तो वो पूरे इंपॉर्टेंट है, दो अंक में हंड्रेड परसेंट है सीमांत अभिकर्मक। कल के जो आपका नेक्स्ट पेपर है, उस पेपर में देखने को तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। सीमांत अभिकर्मक दो अंक के लिए प्रमुख प्रश्न है। इसके बाद इसका जो अथवा वाला है ना, ये भी है और ये भी, क्वेश्चन नंबर सेवन भी और इसका अथवा भी, यानी सिद्धांत का वर्णन करना है जो परमाणु की त्रिज्या संबंधित होता है और आयनन एंथैल्पी किसी समूह में नीचे की ओर कम होने के कौन से कारक है या प्रभावित वाले कारक। देखिए क्वेश्चन घुमा फिरा के आता है तो भी वही करना, तो ज्यादा आपको दिक्कत नहीं जाएगी, ठीक है। इसके बाद है परमाणु त्रिज्या की परिभाषा, ये आयनिक त्रिज्या मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आयनिक त्रिज्या जरूर पड़ेगा। लुईस संरचना है दोनों की। अब अनुनादी संरचना में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी, S O three N O two, ठीक है। फिर नियम है चार्ल्स का नियम और बायल्स का नियम। इसके बाद में जो महत्वपूर्ण है वो है एल्किन के प्रथम चार संजातों के संरचना सूत्र भी इसमें। इलेक्ट्रॉन नाभिक इसमें ही आ चुका है और आएगा भी, ठीक है। इसके बाद में ये क्वेश्चन नंबर जो है आगे भी इंपॉर्टेंट है, इन क्वेश्चंस को भी एक बार जरूर पढ़िएगा, ठीक है। ये आ चुके वाले क्वेश्चन है और आपको आएंगे आएंगे। इनमें सबसे महत्वपूर्ण हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत है जो आ चुका है, हंड्रेड परसेंट आने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपको आएगा ही। इसके बाद में जो आपके चैप्टर है उन चैप्टर से भी ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, जैसे न्यूमन प्रक्षेपण सूत्र हो गया, इन्हीं के सूत्र वाले फॉर्मूले वाले। आगे जो प्रश्न है ऐसे क्वेश्चन तो बने ही हैं, यानी एवोगेड्रो नियम क्या है इसका एक अनुप्रयोग लिखिए। और इसके बाद में जो आपके चैप्टर नंबर एट है अपोपचय अभिक्रिया वाला, ये भी चैप्टर आ रहा है त्रैमासिक में, तो इनमें से कैसे क्वेश्चन आएंगे। देखिए इनमें से आपको सिद्ध करना है कि निम्नलिखित जो अभिक्रिया है वो अपोपचय अभिक्रिया है या नहीं। इसके भी आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और पांच अंक में ऐसे ही प्रश्न बनते हैं। देख सकते हैं आप इसमें इसमें ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात कीजिए वाला, देखिए बहुत इजी वाले क्वेश्चंस भी इसमें पूछे गए तो ये भी आते हैं। तो अर्धवार्षिक पेपर के लिए इन क्वेश्चंस को जरूर तैयार करें। पिछले वीडियोस में भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी है वीडियोस की, उसमें आपको वीडियो मिलेगा 11th chemistry के पेपर का, उसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइडेड है, तो वो भी क्वेश्चंस एक बार जरूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, आंसर भी आपको नेक्स्ट वीडियो में इस क्वेश्चंस के मिलेंगे जो बड़े लॉन्ग क्वेश्चन है। तो अब तक वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें। चैनल पे जितने विद्यार्थी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा हो तो जल्दी से कर लीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for watching.